हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? आपके आप सब ठीक ही होंगे। तो फ्रेंड्स 31 December 2023 के बाद जितने भी इनएक्टिव UPI IDs है वो बैन हो जाएंगे। तो अब ऐसा क्यों हो रहा है? इनएक्टिव UPI IDs है जो बैन क्यों हो रहा है? तो देखिए यहाँ पर एक बहुत बड़ा लेवल का फ्रॉड चल रहा था। जैसे कि आप लोग जानते होंगे कि UPI IDs है वो बनते हैं मोबाइल नंबर से। तो जितने भी इनएक्टिव मोबाइल नंबर होते हैं, जैसे कि आपने आज मोबाइल नंबर लिया है, आपने एक नया सिम लिया है और कुछ दिन बाद उस सिम को रिचार्ज नहीं कराया या फिर किसी वजह से आपने उस सिम को बंद कर दिया, आपने उस सिम को अपने फ़ोन में लगाया ही नहीं। लेकिन उसके बाद क्या होता है, जो भी वो सिम बंद होता है तो वही नंबर से, सेम नंबर से कोई और बंदा चालू करवा लेता है। ये कंपनी वाले वैसे ही करते हैं। जैसे आप सिम लेते हो उसके बाद आप उस सिम को यूज नहीं करते हो, वो सिम बंद हो जाता है, तो उसके बाद उसी नंबर से, सेम नंबर से किसी और को वो सिम मिल जाता है। तो यहाँ पर देखिए क्या होता है, जैसे कि आपने सिम लिया और उसके बाद उससे आपने UPI IDs बनाया, बैंक को लिंक किया, जितने भी थर्ड पार्टी ऐप्स हैं जैसे phonepay, गूगल पे, पेटीएम, इस सारे ऐप्स में आपने उस नंबर से लॉगिन किया, अपने bank account को लिंक किया, उसके बाद आप कुछ दिन चलाए और वो सिम बैन कर दिया। आपने उस सिम को ज़्यादा दिन तक नहीं चलाया, उसके बाद वो सिम बैन कर दिया। लेकिन क्या होता है कि वही सेम नंबर से किसी और ने उस सिम को चालू करवा लिया, उसके बाद वो phonepay, पेटीएम लॉगिन करेगा तो वही सेम UPI ID जो बना हुआ था आपका पहले, वही सेम UPI ID वहाँ पर लॉगिन हो जाएगा। उसके बाद क्या होता है, वो अकाउंट को खाली कर देता है। तो इसी वजह से जितने भी इनएक्टिव UPI IDs है जो एक साल तक लॉगिन नहीं किया गया है, एक साल तक यूज नहीं किया गया है, वो UPI IDs ban हो जाएंगे 31 December 2023 के बाद से। तो अगर आपके भी कोई ऐसे अकाउंट है जो UPI IDs है जिसको आपने यूज नहीं किया है और वो बना करके रखे हो, उसको एक्टिव करने के लिए आपको क्या करना है कि किसी के अकाउंट पर या फिर किसी के फ़ोन पे, पेटीएम नंबर पर आपको एक रुपये या फिर दो रुपये सेंड कर देना है, तो वो अकाउंट है वो एक्टिव हो जाएगा। अगर आपने एक साल तक यूज नहीं किया, छः महीने तक यूज नहीं किया, तो आपको लॉगिन करके इसी प्रकार से करना है, किसी के पास एक दो रुपये भेज देना है, तो आपका वो अकाउंट है वो एक्टिव हो जाएगा। और अगर किसी का अकाउंट डीएक्टिवेट है, फ़ोन पे, पेटीएम जितनी भी एप्लीकेशन ये डीएक्टिवेट है, आपकी UPI IDs deactivate है, तो उसको रीएक्टिवेट करो, वेरीफाई करो, फिर से आपको डॉक्यूमेंट से अब डालना आता है तो डालो और वहाँ पर वेरीफाई करो, उसके बाद उसको लॉगिन करो, उसके बाद किसी के पास एक दो रुपये सेंड करके उसको एक्टिव कर लो, नहीं तो 31 December के बाद आपका वो अकाउंट आपके हाथ से चला जाएगा। और अगर किसी के साथ ऐसा हुआ है, आपने सिम लिया था और bank account में लिंक करवाया था, आपने फ़ोन पे, पेटीएम लॉगिन किया था, UPI IDs बनाए थे, तो उसको क्या करना है कि आपको बैंक में जाना है और उस नंबर को जो भी लिंक करके रखे थे उस नंबर को हटा देना। मतलब जो भी नंबर लिंक है आपके bank account में करेंट आपके पास होना चाहिए। अगर आपके पास वो नंबर नहीं है तो आप जा कर के चेंज करवा लो, इसी में आप लोगों का भलाई होगा। नहीं तो आप लोग का अकाउंट कभी भी खाली हो सकता है, कोई भी UPI ID बना करके आपके अकाउंट को खाली कर सकता है। तो I hope आप लोग समझ में आ गया होगा। तो समझ में आ गया तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करना। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।